Hello everyone, how are you? Today we will solve class 4th, English Worksheet week 7, topic is, am, are. आज हम class 4th, week 7, English की Worksheet solve करेंगे, topic is, am, are. तो चलिए, Worksheet solve करते हैं. तो बच्चो आज की Worksheet में हम is, am, are के बारे में पढ़ेंगे. यहां लिखा है singular, I am, you are, he, she, it, is. तो आई के साथ am, you के साथ are, और he, she, it के साथ is लगाया जाता है. और यह सभी singular है. अब plural, we are, you are, they are. तो यहां पर we, you, they plural हैं और इनके साथ are आता है. Q1 करते हैं, select the correct option to complete the sentences and write the answers in your notebook or reply through voice message. तो यहां पर आपको सही option को select करना है और sentence को complete करना है. पहला आपके लिख किया गया है, I am writing a letter. तो यहां M पर सही का निसान लगाया है. नेक्स्ट करते हैं, my father, that's very strong. तो यहां is लिखेंगे. चलिए आगे बढ़ते हैं. नेक्स सेंटेंस है, we, that's going to Agra. तो वी के साथ क्या लगाते हैं, are. तो यहां are लिखेंगे. नेक्स्ट, I, that's ready for school. आई के साथ M लगाते हैं, तो M सही option है. नेक्स्ट, the children, that's playing. तो यहां are लिखेंगे. चिल्डरन, plural, plural के साथ are आता है. तो यहां is लिखेंगे. चलिए आगे बढ़ते हैं. यहां ब्लैक्स दे हुए हैं, आपको इस M और आर में से सही को ब्लैक्स में फिल करना है. फिर्स्ट, राम डैस इन दा गार्डन, तो यहां is लिखेंगे. राम इस इन दा गार्डन. नेक्स्ट, देर आर फाइब एग्स इन दा बॉक्स, तो यहां आर लिखेंगे. दा कॉफी इस इन दा कब, तो यहां is लिखेंगे. चलिए आगे बढ़ते हैं. दा ब्रैड अन नाइफ डैस ओन दा टेबल, तो यहां आर लिखेंगे. यहां और लिखेंगे. Plural है. बैटरफ़ाइज दैस फ्लाइंग हाइए इन दा सकाई. बैटरफ्लाइज पलॉॉरल है, तो यहां और लिखेंगे. आई दैस अउनली फॉर इयर्स आलड़। तो यहां आम लिखेंगे. सिंगूलर है. आई के साथ आम आता है. It does raining today तो यहाँ is लिखेंगे It singular है Is आता है Next The apples does fresh Apples plural है तो are लिखेंगे The apples are fresh चलिए आगे बढ़ते हैं Question 3 I am Pooza and this is my family मैं Pooza हूँ और यह मेरी family है I love my family मैं अपनी family को बहुत प्यार करती हूँ Complete the sentences given below Using is, am, are नीचे दिएगे sentences को पूरा कीजिए आप उनमें is, am, are लिखेंगे चलिए sentences देखते हैं और उन्हें पूरा करते हैं First I dash a girl I am a girl Second I dash 8 years old मैं 8 साल की हूँ तो यहाँ am लिखेंगे I am 8 years old My father dash very strong तो यहाँ is लिखेंगे My father is very strong मेरे पापा बहुत strong है Fourth He dash a vegetable seller He के साथ is लगाते हैं He is a vegetable seller वहें सबजी बेचते हैं Fifth My mother dash very kind तो यहाँ is लिखेंगे My mother is very kind मेरी ममी बहुत दयालू है Sixth She dash very loving तो यहाँ she के साथ is लिखेंगे She is very loving Seven My brother dash very naughty मेरा भाई dash बहुत सदारती है तो यहाँ is लिखेंगे Eight My parents dash very helpful तो यहाँ are लिखेंगे My parents are very helpful मेरे parents बहुत helpful है Ninth They dash very hard working तो यहाँ are लिखेंगे They are very hard working वे बहुत महनती है The Tenth We dash a happy family तो यहाँ are लिखेंगे We are a happy family चलिए आगे बढ़ते हैं Life Skills Critical Thinking तो यहाँ Life Skills में Critical Thinking के बारे में बताया गया है Take two minutes to look at the words and objects on this page Then turn the page over and see how many you can recall तो यहाँ पर नीचे एक table दी गई है आप इसे दो मिनट तक देगे सब्दों को पढ़ेंगे और objects को देखेंगे उसके बाद page पलट देंगे और फिर आप recall करेंगे कि आपको कितने words याद है चलिए नीचे दी गई table में words देखते हैं तो बच्चों यहाँ इस box में आप देख सकते हैं कुछ words दिये हुए हैं और कुछ pictures दी गई हैं आपको इन words को पढ़ना है और इन pictures को ध्यान पूरवक देखना है केवल दो मिनट तक आप इन words को पढ़ेंगे और देखेंगे उसके बाद आप page को पलट देंगे और फिर देखे वे pictures वाले words और पढ़े हुए words को लिखने की कौसिश करेंगे कि आप कितने words लिख पाते हैं अब यहां नीचे लिखा है try this, do it again repeat the activity can you improve your performance तो यहां आपको इसे इस परकार करने की कौसिश करनी है और बार बार इसको repeat करना है तो इससे क्या है कि आपकी performance improve हो सकती है तो यहां लिखा है can you improve your performance आप सिर्फ बताएंगे अपने अध्यापक को कि yes, मेरी performance improve ही पहली बार में 5 words लिख पाया दूसरी बार में 10 words जिए 6 words जितने भी आप लिख पाये थे तो आप इन words को पढ़ेंगे और pictures को ध्यान पूरवक देखेंगे केवल 2 minutes तक तो यह कारेंगे आप स्वैम करेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं संसकार शाला 15th July World Youth Skills Day 15th July को World Youth Skills Day है World Youth Skills Day is celebrated on 15th July every year to raise awareness about the importance of technical and vocational education and training and the development of other skills relevant to both local and global economy तो यहां बताये गया है कि 15th July को World Youth Skills Day celebrate किया जाता है ताकि technical vocational education और training और local वे global economics के परिप्रेक्स में skill development causal विकास हो सके तो इन सब के महत्व के परती awareness पैदा करने के लिए 15th July को World Youth Skills Day celebrate किया जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं Positive anything is better than negative nothing कुछ ना करने से कुछ सकारात्मक करना अच्छा होता है eat, drink, any red color food like tomato, watermelon, leechy, cherries, rue of the or any other item game, word, antakshri आपको antakshri का game खेलना है play with your family and write the words in your notebook और अपने family के साथ खेलना है और कुछ words अपनी notebook में लिखने है activity of the day write your two wishes which you want to be fulfilled आपको अपनी दो wishes इच्छाएं लिखनी है जो आप चाहते हैं कि पूरी हो जाएं चलिए आगे बढ़ते हैं अब यहां daily routine दैनिक दिन्चरिया दी गई है include the following habits in your daily routine निमने लिखेत आदतों को अपनी दिन्चरिया में सामिल करें कौन कौन सी आदते हैं begin your day by greeting your parents brush your teeth twice a day take a bath daily drink plenty of water and eat a balanced diet avoid touching your face and wash your hands frequently complete your homework on time तो यहां कुछ daily routine दिन्चरिया में सामिल करने वाली अच्छी आदते हैं good habits हैं आप इनको अपने daily routine में include करेंगे कौन कौन सी हैं अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुवात करें अपने दातों को दिन में दो बार brush करें प्रति दिन स्नान करें खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं अपना ग्रे कारें समय पर पूरा करें तो बच्चो इन बातों को आपको अपनी दैनिक दिन चर्या में सामिल करना हैं तो बच्चो ये वर्क्शीटियां कम्पलीट होती हैं अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर करें अन्य विश्यो पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल Knowledge Kingdom Thank you